अभी हाल ही में यूपी में एक 19 वर्षीय दलित लड़की का सामूहिक बलात्कार किया गया और उसे बेरहमी के साथ घायल किया गया, जिसके चलते उस लड़की की मृत्यु हो गई। इसी पे आधारित है हमारा आज का editorial undying embers. Undying, undying का मतलब होता है कभी न मरने वाला। Undying embers, embers का मतलब होता है अंगारे। तो देखो क्या कहा गया है कि भाई वह लड़की जिसका कि बलात्कार हुआ, उस लड़की के लिए कहा जा रहा है कि जिस चिता पे उसे जलाया गया, उस चिता के जो अंगारे हैं, embers हैं, है ना, वे कभी न मरने वाले हैं, है ना। तो एक तरीके से प्रतीकात्मक रूप से लेकर कहना चाहता है कि अनडाइंग embers, कि भाई वे जो अंगारे हैं ना, वे अभी भी सुलग रहे हैं। यानी कि अगर हम देखें तो भारत में ये जो इस तरह की घटनाएं हम लगातार देखने को मिल रहे हैं, अगर ये घटनाएं नहीं रुकती हैं तो ये अंगारे इसी तरह से सुलगते रहेंगे, अनडाइंग embers. आगे देखते हैं, इंक्रीजिंग जेंडर सेंसिटिविटी, यानी कि जेंडर संवेदनशीलता को बढ़ाना, है ना। इंक्रीजिंग यानी बढ़ाना, इंक्रीजिंग जेंडर सेंसिटिविटी का मतलब है कि भाई जेंडर संवेदनशीलता को बना, बढ़ाना। अब जेंडर सेंसिटिविटी क्या होती है? जेंडर सेंसिटिविटी का मतलब होता है कि जो हमारा व्यवहार होता है ना, खासकर महिलाओं के प्रति, तो महिलाओं के प्रति अदब के साथ पेश आना, है ना, उनके साथ पूरा शिष्टाचार पूर्वक पेश आना, है ना, इस बात का ध्यान रखना कि उनका अपमान न किया जाए, उनको जो है उनके साथ भेदभाव न किया जाए, इसके प्रति लोगों में जागरूकता लाना, इसे कहा जाता है जेंडर सेंसिटिविटी। तो increasing gender sensitivity is crucial. Crucial का मतलब होता है बहुत ही महत्वपूर्ण। टू इनहेंसिंग, इनहेंस का मतलब होता है बढ़ाना, है ना, इनहेंसिंग मतलब बढ़ाने के लिए। टू इनहेंसिंग वीमेंस सेफ्टी, कि भाई महिलाओं की सुरक्षा बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण बात है वो ये कि जेंडर सेंसिटिविटी को बढ़ाया जाए, लोगों में जागरूकता लाई जाए कि महिलाओं के प्रति आप अदब से पेश आओ, महिलाओं के साथ जो है सम्मान के साथ व्यवहार हो, महिलाओं के साथ किसी तरह का कोई भेदभाव ना हो। The bleak image of a burning pyre illuminating a ghastly night while, अब ये जो वाइल लगा हुआ है ना, वाइल के साथ अगर कोई वाक्य जुड़ा हुआ है तो इसका मतलब है दो घटनाएं एक साथ घट रही हैं। वाइल एक तरफ तो ये एक घटना हो रही है और दूसरी तरफ साथ ही साथ, है ना, जब दो घटनाएं साथ साथ होती है ना तब हम क्या करते हैं, वाइल के साथ जोड़ते हैं उन दोनों चीज़ों को। तो the bleak image, bleak का यहाँ पे मतलब है बहुत ही ज़्यादा निराशाजनक, है ना, कोई ऐसी बात जो कि आपके अंदर बहुत ही ज़्यादा निराशा पैदा करे। तो the bleak image of a burning, burning का मतलब है जलता हुआ या फिर जलती हुई, और यहाँ पे पायर का मतलब है चिता। इल्यूमिनेटिंग, इल्यूमिनेट का मतलब होता है रोशन करना, प्रकाशित करना। इल्यूमिनेटिंग अ घासली, घासली का मतलब है कि बहुत ही ज़्यादा भयंकर, है ना, बहुत ही ज़्यादा भयावह, भयंकर, बहुत ही ज़्यादा भयानक। Night while policeman stood guard, है ना, स्टूड गार्ड का मतलब है एक तरीके से पुलिस जो है गार्ड के रूप में खड़ी हुई थी।
विल बी, अब ये विल आया है यहाँ पे इमेज के लिए ना, will be forever etched. Etched का मतलब होता है इच, है ना, इच्ड का मतलब होता है अंकित हो जाना। बोलते हैं ना कि भाई एक वो इमेज है, वो इमेज मेरे दिमाग में अंकित हो चुकी है हमेशा हमेशा के लिए ना, कोई सीन है वो आपके दिमाग में छप जाए तो उसे कहा जाता है अंकित, अंकित होना, etched. In India's collective memory, collective memory का मतलब है सामूहिक मानस, सामूहिक मानस से मतलब है कि भाई एक तरीके से भारत की याद। अब देखो ये प्रतीकात्मक रूप में ये वाक्य लिखा गया है, क्या एडिटोरियल यहाँ पे कहना चाह रहा है? The bleak image of a burning pyre, कि भाई वह जो चिता जो जल रही थी ना उस लड़की की, है ना, वह जो चिता जो रोशन हो रही थी उस लड़की की, वह प्रकाशित कर रही थी। क्या प्रकाशित कर रही थी? अ घास्टली नाइट, कि भाई रात, जिस रात उस लड़की की चिता को जलाया गया वह रात जो है बहुत ही भयानक रात थी, और उस चिता पे जो रोशनी हो रही थी, है ना, बर्निंग पायर की वो जो जलती हुई चिता थी उसकी जो रोशनी थी, है ना, उस भयानक रात में हमें वो जो रोशनी देखने को मिली, तो वो जो इमेज है ना, ये एक दृश्य जो है, ब्लीक इमेज का मतलब है कि भाई ये एक बहुत ही निराशाजनक दृश्य था जो कि, है ना, और उस दौरान हमें क्या देखने को मिला, और ये सब कब हुआ, यानी कि उस लड़की की चिता को जब आग लगाई गई तब पुलिस जो है गार्ड के रूप में खड़ी हुई थी, while police man stood guard, कि पुलिस जो है गार्ड के रूप में, पुलिस जो है रक्षा के लिए वहाँ पे खड़ी हुई थी एक तरीके से गार्ड की तरह। विल बी, तो ये जो इमेज है विल बी, ये इमेज जो है विल बी फॉर एवर, हमेशा के लिए, etched in India's collective memory, यह इमेज जो है हमेशा के लिए भारत के दिमाग में जो है अंकित हो गई है, है ना। एक तरीके से भारत के दिमाग में अंकित हो जाने का मतलब है कि पूरे की पूरे भारतीय लोगों के, ये पूरे की पूरे भारतीय लोगों के, या फिर आप कह सकते हो कि भारत की याददाश्त में ये जो इमेज है यह छप गई है, है ना। तो, तो बहुत ही ज़्यादा प्रतीकात्मक अंदाज में ये बात लिखी गई है। आगे देखते हैं। A 19 year old Dalit girl, अब देखो पूरा की पूरा मैटर क्या है, एडिटोरियल बताता है हमें। A 19 year old Dalit girl, कि भाई एक 19 वर्षीय दलित लड़की, हु हैड बीन, अब देखो इसके बारे में और एडिशनल जानकारी दी जा रही है, कोमा से कोमा लगा के, है ना। Who had been allegedly raped, जिसको कि कथित तौर पर जो है, मतलब कथित तौर पर हमें ये जानकारी मिली है, ऐसी रिपोर्ट हमें प्राप्त हुई है, इसको कहा जाता है allegedly. Who had been allegedly raped, कि भाई कथित तौर पर ऐसा कहा गया कि भाई इस लड़की का क्या हुआ, रेप किया गया, बलात्कार हुआ इसके साथ। एंड असॉल्टेड, असॉल्ट का मतलब होता है आक्रमण करना, किसी पे हमला करना, घायल कर देना हमला करके, है ना, उसे कहा जाता है assaulted. And assaulted at Hathras village, तो कहाँ हुई ये घटना, उत्तर प्रदेश के हाथरस गांव में हुई ये घटना, है ना। असॉल्टेड कि भाई वहाँ पर उस लड़की पे हमला किया गया, आक्रमण किया गया और उसके साथ जो है सामूहिक बलात्कार किया गया। कब? ऑन सितंबर 14, है ना, 14 सितंबर को हुई ये घटना। तो ये थी एडिशनल जानकारी इस लड़की के बारे में हमें बताई गई, यहाँ से लेके और यहाँ तक। अब देखना इस पूरे सेंटेंस को, यहाँ आ जाओ सीधे। A nineteen year, nineteen year old Dalit girl succumbed to her injuries, ध्यान रखना सकम्ड के साथ अक्सर टू प्रीपोजिशन का हम प्रयोग करते हैं। Succumbed to her injuries, injuries का मतलब हो गया चोट।
ऑन सितंबर 29, कि भाई इस लड़की पे जो हमला किया गया है ना, उसे घायल किया गया, उसे चोटिल किया गया, तो उसके चलते जो चोट उसे आई उनके चलते उसकी मृत्यु हो गई। सकम टू, सकम टू का मतलब होता है मृत्यु को प्राप्त होना। ध्यान रखना, सकम टू का मतलब है कि भाई आपको जो चोट लगी है ना, उन चोट के चलते आपकी मृत्यु हो जाए तो कहेंगे हम सकम टू डेथ या सकम टू इंजरीज, है ना। जिसके चलते क्या हुआ कि वो लड़की जिस पर कि हमला किया गया, उसका रेप किया गया, उसको जो है चोटें आई, उन चोटों के चलते जो है वो मृत्यु को प्राप्त हो गई, उसकी मृत्यु हो गई। कब? सितंबर 29 को। She was cremated. देखो ये जो क्रीमे-, क्रीमेटेड शब्द आया ना, क्रीमेशन, क्रीमेशन का मतलब होता है दाह संस्कार। तो she was cremated in the dead of night. देखो इन द डेड, ये जो लिखा हुआ है ना, ये जो फ्रेज लिखी हुई है in the dead of night, in the dead of night का मतलब होता है रात के सु-, रात के सन्नाटे में ना, बिल्कुल जो घ-, बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा घनी रात होती है ना, उसको कहा जाता है डेड ऑफ नाइट, है ना। तो she was cremated कि भाई उस लड़की का दाह संस्कार किया गया कब? बिल्कुल एकदम घनी रात में, है ना, बिल्कुल रात के सन्नाटे में। विथ द फैमिली, उसके फैमिली मेम्बर्स भी वहाँ पे मौजूद थे। लेकिन क्लेमिंग, जो फैमिली मेम्बर्स हैं उसके, है ना, कि भाई उसके जो परिवार वाले हैं, है ना, उसके जो क्या कहते हैं, उसके जो परिवार वाले हैं, उन वे ये दावा करते हुए, उनका ये दावा है claiming they had been kept away, kept away, keep away, kept away का मतलब होता है दूर रखना, फ्रॉम हर लास्ट राइट्स। ये जो शब्द लिखा हुआ है ना लास्ट राइट्स, लास्ट राइट्स का मतलब होता है अंतिम क्रियाकर्म। जैसे जब शव को या फिर किसी जब मुर्दे को जलाया जाता है ना, शव को जब जलाया जाता है तो उसके जो अंतिम क्रियाकर्म किए जाते हैं धर्म की मान्यताओं के अनुसार, है ना, उन्हें कहा जाता है लास्ट राइट्स। तो परिवार वालों का ये दावा है कि भाई उन्हें जो है दूर रखा गया उस लड़की के या उनकी बेटी के अंतिम क्रियाकर्म करने से जो है उन्हें रोका गया। तो आगे देखो एडिटोरियल क्या कहता है कि this was another unconscionable atrocity committed in Uttar Pradesh. तो देखो अब, अब अगर ये दूसरी घटना हुई और अगर ये बात सत्य है कि भाई फैमिली वालों का दावा है कि भाई जब लड़की का अंतिम संस्कार किया गया ना, तो उस समय जो है लड़की के परिवार वालों का कहना है कि भाई हमें लड़की के अंतिम क्रियाकर्म करने से जो है रोका गया, हमें दूर रखा गया, केप्ट अवे, है ना। तो एडिटोरियल कहता है कि ये जो घटना है, अगर ये घटना भी अगर सत्य है तो this was another unconscionable. Unconscionable का मतलब होता है नैतिक रूप से गलत, है ना, अनकंसाइनेबल का मतलब है नैतिक रूप से गलत। एट्रोसिटी का मतलब होता है क्रूरता। कमिटेड का मतलब है किसी काम को अंजाम देना, कि ऐसा किया गया है ना, ही कमिटेड दिस क्राइम, कि उसने यह अपराध किया है ना, कमिटेड इन उत्तर प्रदेश। तो ये दूसरी घटना है जो कि उत्तर प्रदेश में घटित हुई और ये बड़ी क्रूरतापूर्ण घटना है, नैतिक रूप से गलत घटना है, जो कि दूसरी, दूसरी घटना आप कह सकते हो कि पहली घटना बड़ी क्रूर घटना हुई कि भाई उस लड़की के साथ रेप हुआ, उस लड़की, लड़की पे आक्रमण हुआ, उस लड़की की मृत्यु हो गई, ये तो पहली घटना हुई। दूसरी घटना हुई कि भाई अगर परिवार वालों को उसके अंतिम क्रियाकर्म करने से रोका गया, तो यह एक दूसरी घटना है जो कि यूपी में हुई, कमिट, यूपी में कमिट की गई, है ना, और बड़ी क्रूरतापूर्ण ये घटना है और मॉरली आप कह सकते हो कि यह नैतिक रूप से गलत घटना है।
The girl was brutally assaulted. देखो ब्रूटली, ब्रूटली का मतलब होता है बहुत ही बुरी तरीके से, बेरहमी से। असॉल्टेड का मतलब होता है हमला करना, आक्रमण करना, कि भाई ये जो लड़की थी इसके ऊपर बहुत ही बुरी तरीके से, भयानक तरीके से, है ना, हमला किया गया, आक्रमण किया गया, इस पर अटैक किया गया। कब? When she was doing her chores. ये जो शब्द है ना चौरस, चौरस का मतलब होता है आपके रोजमर्रा के जो काम होते हैं ना, दैनिक काम होते हैं, जैसे लड़कियों का काम है झाड़ू पोंछा करना, खाना वाना बनाना, तो उसको कब हमला किया गया उस लड़की पर? When she was doing her chores, कि भाई जब वो अपने घर के काम काज में लगी हुई थी उस दौरान उस पर हमला किया गया। क्या घर के काम काज करने में लगी हुई थी वह? देखते हैं। कलेक्टिंग फॉडर, फॉडर का मतलब होता है चारा, कि भाई वो चारा इकट्ठा कर रही थी अपने फील्ड में, है ना, अपने खेतों में चारा इकट्ठा कर रही थी, अलॉन्ग विथ हर मदर, उसकी माँ के साथ में। उस दौरान उस लड़की पे जो है हमला किया गया। आगे देखते हैं। Her spinal cord was fractured and tongue slashed. देखो क्या जो है कितनी बेरहमी उस लड़की के साथ बरती गई। स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड का मतलब होता है रीढ़ की हड्डी, वाज फ्रैक्चर्ड, कि भाई उस लड़की की रीढ़ की हड्डी को जो है तोड़ दिया गया, फ्रैक्चर कर दिया गया उसे, एंड टंग स्लैश्ड, और उसकी जो जीभ थी उसे काट दिया गया। स्लैश का मतलब है काट देना। देखो कितनी बेरहमी की गई। दिस इनह्यूमन एक्ट, कि यह जो अमानवीय कृत्य किया गया, विच फॉलोज, और उसके बाद में क्या हुआ कि पहले तो ये अमानवीय कृत्य उन लोगों ने किया, दिस इनह्यूमन एक्ट के ना, कि पहले तो जिन लोगों ने उस लड़की के साथ बलात्कार किया उन्होंने यह अमानवीय कृत्य किया, इसके बाद में क्या हुआ, विच फॉलोज, फॉलोज का मतलब कि भाई उसके बाद में क्या क्या हुआ, which follows a string, string का मतलब होता है एक श्रृंखला, स्ट्रिंग का मतलब है श्रृंखला, which follows a string of sexual violence cases in Uttar Pradesh and elsewhere in India highlights some grim truth. अब देखो एडिटोरियल क्या कहता है कि this inhuman act which follows a string of sexual violence, कि भाई इस तरह का अमानवीय कृत्य है ना, जिसके बाद में हम क्या देखते हैं कि भाई जो है इसके बाद में हम देखते हैं कि एक श्रृंखला सी हमें नजर आती है, किसकी, सेक्सुअल वायलेंस। सेक्सुअल वायलेंस का मतलब हुआ यौन हिंसा, है ना, यौन हिंसा का मतलब है यौन उत्पीड़न, या आप ये भी कह सकते हो कि एक तरीके से रेप है ना, उसको भी आप सेक्सुअल वायलेंस ही कहोगे, है ना। तो इस तरह के जो केसेस हैं यूपी में, इसके अलावा एल्सवेयर का मतलब है अन्य जगहों पर, है ना, इंडिया में, ये क्या दर्शाते हैं, हाईलाइट्स क्या दिखाते हैं इस तरह का केस, भाई ये जो इस तरह का अमानवीय कृत्य है, है ना, जिसके बाद में हमें क्या देखने को मिलता है, सेक्सुअल हिंसा होती है, यूपी में भी होती है और अन्य कई जगह भी होती है ना, ये क्या दिखाता है? तो this inhuman acts highlights some grim truths, है ना। ग्रिम का मतलब है कि बहुत ही विकट, है ना, बहुत ही बोलते हैं कि हम कि भाई बहुत ही, बहुत ही ज़्यादा सीरियस, है ना, बहुत ही ज़्यादा विकट, बहुत ही ज़्यादा सीरियस, है ना, ग्रिम ट्रुथ है ना, कि इसके माध्यम से ये जो घटना हुई, इस तरह का ये जो अमानवीय कृत्य हुआ, इसके माध्यम से बहुत ही विकट सच्चाइयाँ हमारे सामने आती हैं, है ना। ये, ये हाईलाइट करता है बहुत ही ज़्यादा, एक तरीके से आप कह सकते हो बहुत ही ज़्यादा सीरियस ट्रुथ्स हमारे सामने आते हैं।
प्राइमरीली खास करके that the safety of women is not a guarantee, कि भाई महिलाओं की जो सुरक्षा है वह एक तरीके से अभी भी आप ये नहीं कह सकते कि महिलाओं की सुरक्षा की गारंटी किसी जगह पर है। डेस्पाइट के बावजूद the stringent laws in place, है ना, इन प्लेस का मतलब है मौजूद होना, डेस्पाइट द स्ट्रिंजेंट का मतलब है कठोर, कि भाई कठोर कानूनों के मौजूद होने के बावजूद महिलाओं की सुरक्षा की कोई गारंटी नहीं है। इस तरह की जब घटनाएँ होती हैं तो उससे यही साबित होता है, है ना, यही ग्रिम ट्रुथ्स हमारे सामने आते हैं, यही सीरियस ट्रुथ्स हमारे सामने आते हैं, यही विकट सच्चाइयाँ हमारे सामने आती हैं। आगे देखते हैं। After the Nirbhaya rape in Delhi in 2012, देखो द-, 2012 में दिल्ली में ये जो निर्भया रेप केस हुआ था, उसके बाद में क्या हुआ था, द गवर्नमेंट सेटअप, सेटअप का मतलब होता है स्थापित करना, the government setup a committee, तो उसके बाद में क्या किया था, सरकार ने एक कमेटी बनाई थी लेड बाय, जिसका कि प्रतिनिधित्व किया गया है ना, लेड बाय का मतलब है कि भाई इस कमेटी के हेड कौन थे, है ना, इसके अध्यक्ष कौन थे, लेड बाय इस कमेटी की जो है हेड कौन थे, इस कमेटी के हेड थे led by justice J S Verma, है ना, जे एस वर्मा इस कमेटी के हेड थे। ऑन इट्स रिकमेंडेशंस, इस कमेटी ने अपनी कुछ सिफारिशें प्रस्तुत की, है ना, ऑन इट्स रिकमेंडेशन, रिकमेंडेशन मतलब सिफारिशें। <coughs> तो इस कमेटी ने अपनी जो सिफारिशें प्रस्तुत की, the criminal the on its recommendation, तो इस कमेटी की सिफारिशों के आधार पर क्या हुआ, the criminal law amendment act was amended in 2013। Amendment का मतलब होता है संशोधन, सुधार करना किसी चीज में ना। तो द क्रिमिनल लॉ कि भाई ये जो आपराधिक कानून है हमारे देश में, है ना, ये जो कानून है ना, क्या नाम है इस कानून का, क्रिमिनल लॉ एक्ट, है ना, इसको संशोधित किया गया। वाज अमेंडेड का मतलब है इसे संशोधित किया गया कब, 2013 में, कि भाई इस कमेटी के आधार पर कि भाई ये जो निर्भया रेप केस की जो घटना हुई, इसके बाद में एक कमेटी का गठन किया गया जे एस वर्मा की अध्यक्षता में, और इस कमेटी की सिफारिशों के आधार पर जो क्रिमिनल लॉ एक्ट है उसमें संशोधन किया गया है ना, क्रिमिनल लॉ एक्ट जो हमारा 2013 है उसमें संशोधन किया गया। ब्रिंगिंग, ब्रिंगिंग इनका मतलब है लाते हुए, इंट्रोड्यूस कराते हुए, भाई इसमें संशोधन करके, हमने संशोधन करके क्या-क्या चीज़ें नई जोड़ी, तो उसके लिए कहा गया है bringing in, bringing in changes का मतलब है बदलाव, बदलाव लाते हुए, bringing in changes to the Indian penal code, कि भारतीय दंड संहिता, इंडियन पेनल कोड, कि भाई ये जो हमारा आईपीसी है इसमें जो है परिवर्तन किया गया है ना, तो, तो ब्रिंगिंग इन का मतलब है यहाँ पे परिवर्तन लाते हुए, बदलाव करते हुए, है ना। एंड अदर लॉस, इसके अलावा अन्य जो कानून थे उनमें भी जो है परिवर्तन किया गया, उनमें भी संशोधन किया गया। दिस मार्च, इस मार्च को है ना, यानी कि 2020 की बात की जा रही है, इस मार्च में हमें क्या देखने को मिला मार्च के महीने में, द फोर कन्विक्टेड, कन्विक्टेड का मतलब होता है ऐसे लोग जिनका दोष सिद्ध हो गया हो, दोष सिद्ध अपराधी, उसे कहा जाता है कन्विक्ट।
The four convicted of the gang rape of Nirbhaya were hanged to death. Hang का मतलब है लटकाना। कब तक लटकाना? जब तक व्यक्ति की मृत्यु न हो जाए। हैंग्ड टू डेथ का मतलब होता है किसी को जो फांसी की सजा दी जाती है ना, तो उसे कहा जाता है हैंग्ड टू डेथ, कि भाई इस व्यक्ति को तब तक फांसी पे लटकाया जाए जब तक इसकी मृत्यु न हो जाए। तो इसी साल मार्च के दौरान हमें देखने को मिला कि भाई जो निर्भया केस हुआ था, निर्भया गैंग रेप केस के जो अपराधी थे, है ना, उनमें से चार कन्विक्ट है ना, चार सिद्ध दोषियों को जो है लटकाया गया, उनको जो है फांसी दी गई, है ना। आगे देखते हैं। The Uttar Pradesh government has set up a special investigation team. अब देखो इस ये जो वर्तमान में ये जो वारदात यूपी में हुई है इस दलित लड़की के लिए के प्रति, तो उसके लिए यूपी गवर्नमेंट ने क्या किया है, सेटअप। सेटअप का मतलब स्थापित करना, अ स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम, कि भाई यूपी सरकार ने एक विशेष जांच टीम बनाई है किस चीज़ के लिए, to look into. To look into का मतलब होता है देखने के लिए, जांचने के लिए। द अलीगेशंस, अलीगेशंस का मतलब है आरोप, लेवल्ड का मतलब है लगाए गए, है ना, लेवल्ड बाय द फैमिली, कि भाई वह लड़की जिसके के साथ रेप हुआ, जिसकी मृत्यु हो गई, उसका जो परिवार है, उस परिवार ने जो आरोप आरोपियों के ऊपर लगाए हैं, उन आरोपों की जांच करने के लिए यूपी सरकार ने एक विशेष इन्वेस्टिगेशन टीम को गठित किया है कि भाई आप जो है इन एलिगेशंस की, इन आरोपों की जांच करो। इसके अलावा the chief minister has promised a compensation of rupees twenty five lakh. भाई इसके अलावा मुख्यमंत्री जो है यूपी के, उन्होंने जो है वादा किया है किसका, कंपनसेशन। कंपनसेशन का मतलब होता है क्षतिपूर्ति, है ना, नुकसान की भरपाई करने के लिए ना, क्षतिपूर्ति जो दी जाती है ना, a compensation of rupees twenty five lakh. तो मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री ने इस बात का प्रॉमिस किया है कि वह जो लड़की है उसके परिवार को एक तरीके से कंपनसेशन के रूप में 25 लाख रुपए दिए जाएंगे एंड सेफ्टी, और उस परिवार को सुरक्षा उपलब्ध कराई जाएगी, सेफ्टी उपलब्ध कराई जाएगी। That the chief minister had to pledge. अब देखो ये दैट से वाक्य शुरू होता है ना, तो दैट से जब वाक्य शुरू होता है तो इसका मतलब होता है यह बात की, यह तथ्य की। That the chief minister had to, had to का मतलब है ऐसा करना पड़ा, प्लेज कि भाई चीफ मिनिस्टर को जो है प्रतिज्ञा करनी पड़ी है ना, that the chief minister had to pledge, chief minister को ये प्रॉमिस करना पड़ा है ना, चीफ मिनिस्टर को ऐसा करना पड़ा। क्या करना पड़ा? The chief minister had to pledge protection, कि भाई चीफ मिनिस्टर को वह जो लड़की है उसके परिवार को प्रोटेक्शन के लिए कहना पड़ा। चीफ मिनिस्टर को उस लड़की के परिवार को प्रोटेक्शन देने के लिए वादा करना पड़ा। ये क्या दिखाता है? ये दिखाता है is a tacit admission. Tacit का मतलब है बिना कहे, इस बात में छिपा हुआ है। टेसिट का मतलब होता है अनकहा। जैसे मैंने आपसे कोई डायरेक्टली बात नहीं की, लेकिन मैंने उससे कुछ ऐसा कहा, उसका मतलब कुछ और, उसका मतलब आप समझ गए, तो उसको कहा जाता है टेसिट।
जैसे मैं कहूँ कि भाई मेरे और आपके बीच में टेसिट अंडरस्टैंडिंग है, इसका मतलब है कि कुछ बात ऐसी है जो आप मेरे बिना कहे समझ लेते हो, है ना। मैंने कुछ कहा लेकिन उसमें कुछ इशारा छिपा हुआ है और उस इशारे को आप समझ जाते हो। तो ये जो चीफ मिनिस्टर ने ये बात कही, क्या कहा चीफ मिनिस्टर ने? चीफ मिनिस्टर ने कहा कि वह जो लड़की है उसके परिवार को सुरक्षा उपलब्ध कराई जाएगी, है ना। तो इसका मतलब है चीफ मिनिस्टर ने बिना कहे इस बात को स्वीकारा, एडमिशन। क्या स्वीकारा? That the administration has failed its most vulnerable citizens, कि यूपी का जो प्रशासन है हैज फेल्ड, वह फेल रहा है, है ना, इट्स मोस्ट वल्नरेबल सिटीजन्स, कि भाई यू वल्नरेबल का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर, कि यूपी का जो प्रशासन है, है ना, वह यूपी के बहुत ही कमज़ोर नागरिकों को प्रोटेक्ट कर पाने में फेल रहा है, ये पता चलता है यूपी के मुख्यमंत्री के स्टेटमेंट से, है ना। इसको कहा गया है टैसिट एडमिशन, कि भाई आप कह सकते हैं कि मुख्यमंत्री ने बिना कहे इस बात को स्वीकारा कि यूपी का जो प्रशासन है वह यूपी के बहुत ही कमज़ोर तबके को बचा पाने में, उसे संरक्षण दे पाने में, उसे प्रोटेक्ट, प्रोटेक्शन दे पाने में जो है नाकामयाब रहा है। आगे देखते हैं, Caste tension continues to simmer. Simmer का मतलब होता है उबलना, कि भाई जो जाति को लेकर जो तनाव है, है ना, वह लगातार उबल रहा है। ऑन द ग्राउंड का मतलब है इस आधार पर, on the ground with its inevitable, inevitable का मतलब होता है जिससे बचा न जा सके, अपरिहार्य, inevitable. Cycle of humiliation, humiliation का मतलब है अपमान, कि भाई कास्ट टेंशन, कि भाई ये जो जातियों को लेकर जो यूपी में तनाव की स्थिति बनी हुई है ना, वह लगातार उ-, उबल रही है ना, लगातार बढ़ती जा रही है। ऑन द ग्राउंड इस आधार पर विद इट्स इनएविटेबल साइकिल, कि भाई जो जातियों, ये जो जाति का, जातिगत, एक जाति का दूसरी जाति के प्रति जो बुरा बर्ताव करना है ना, एक अप, ह्यूमिलिएशन का मतलब होता है अपमान करना, कि भाई उच्च जाति के द्वारा नीची जाति का अपमान करना। तो इस तरह की जो घटना है उनका एक चक्र बन चुका है और ये चक्र लगातार चलता ही जा रहा है ना, कि भाई ऐसी एक तरीके से इनएविटेबल, इनएविटेबल का मतलब है कि भाई एक ऐसा सर्किल बन चुका है, एक ऐसा साइकिल बन चुका है जिससे आप बच नहीं सकते। यानी कि यूपी में लगातार एक जाति के द्वारा दूसरी जाति के अपमान करने की घटनाएँ लगातार हो रही हैं, है ना। एक जाति के द्वारा दूसरी जाति पर लगातार हिंसा की घटनाएँ बढ़ती जा रही हैं ना। वायलेंस एंड इनइक्विटीज, असमानता है ना, कि वायलेंस की घटनाएँ, है ना, असमानताएं की घटनाएँ, एक जाति के द्वारा दूसरे जाति का अपमान करने की घटनाएँ, इस तरह की घटनाएँ लगातार बढ़ती जा रही हैं। आगे देखते हैं, the girl had been forced to drop out of school years ago. अब देखो कि यह जो जाति को लेकर एक जाति यानी कि उच्च जाति के द्वारा नीची जाति के पर अत्याचार किया जाना, है ना, उनका अपमान करना, तो देखो क्या हुआ, this girl had been forced, इस लड़की को मजबूर किया गया टू ड्रॉप आउट। देखो ड्रॉप आउट का मतलब समझते हो ना आप, जैसे हम बोलते हैं कि ये कॉलेज ड्रॉप आउट है, मतलब इसने अपनी कॉलेज की पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी। <coughs> of school years ago. तो क्या हुआ कि इस लड़की को मजबूर किया गया, फोर्स किया गया इसे, है ना, to drop out of school years ago. सालों पहले इस लड़की को मजबूर किया गया कि इस लड़की को अपनी पढ़ाई, स्कूली पढ़ाई बीच में छोड़नी पड़ी। The use of sexual violence to oppress lower caste, the use of sexual violence, sexual violence का मतलब हो गया यौन हिंसा करना, है ना, यौन उत्पीड़न करना, एक तरीके से रेप करना, है ना, ये भी कह सकते हो आप। The use of sexual violence to oppress, oppress का मतलब है दबाने के लिए, है ना, दबाना, किसी का दमन करना। To oppress lower caste has been on the rise, has been का मतलब है रहा है, ऑन द राइज, राइज का मतलब है बढ़ते जाना। कि भाई यूपी की अगर हम बात करें ना, या पूरे देश की भी अगर हम बात कर सकते हैं ना, यहाँ पर यूपी का संदर्भ दिया गया है तो ना यूपी के संदर्भ में अगर हम बात करें तो the use of sexual violence to oppress lower caste, कि भाई नीची जाति को दबाने के लिए, है ना, उसका दमन करने के लिए यौन हिंसा का सहारा लेना लगातार हम देख रहे हैं कि ऐसा लगातार बढ़ता जा रहा है ना, ऐसा लगातार होता, होता जा रहा है ना, हैज बीन रहा है, क्या क्या रहा है, ऑन द राइज का मतलब है कि भाई ऐसी घटनाएँ जो है लगातार बढ़ती जा रही हैं। On the question of protecting women, है ना, on the question of protecting women, कि भाई महिलाओं को, महिलाओं को बचाने के सवाल पर Uttar Pradesh has slipped terribly, Uttar Pradesh जो है स्लिप कर गया, स्लिप का मतलब है फिसल जाना, यानी कि नाकाम, नाकाम रहना, टेरिबली मतलब बहुत ही भयानक रूप से, कि बहुत ही बुरी तरीके से, बहुत ही भयानक रूप से यूपी जो है वह नाकामयाब रहा है महिलाओं की, महिलाओं को प्रोटेक्ट कर पाने में, महिलाओं को सुरक्षा मुहैया करा पाने में। The latest National Crime Records Bureau data show कि भाई जो अभी हाल ही में, लेटेस्ट का मतलब है नवीनतम, कि भाई नवीनतम जो राष्ट्रीय, ये जो हमारा एक, एक तरीके से आप कह सकते हो कि ये जो नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो है ना, क्या काम है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो का? इसका काम है देश में होने वाले अपराधों का आंकड़ा रखना, है ना, उसका, उसका आंकड़ा रखना, ये काम है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो का। तो नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो के आंकड़ों के अनुसार वे आंकड़े क्या दिखाते हैं? Show that Uttar Pradesh registered the highest number of crimes, कि भाई यूपी में जो है रजिस्टर्ड, दर्ज हुए, क्या दर्ज हुए? हाईएस्ट नंबर ऑफ क्राइम, सबसे ज्यादा अपराध के मामले महिलाओं के खिलाफ 2019 में यूपी में रजिस्टर किए गए, accounting for 14.7% of India total. India में 2019 में महिलाओं के प्रति जितने अपराध हुए उनमें से 14.7% अकेले यू <coughs> अकेले यूपी में हुए, ठीक है। अकाउंटिंग फॉर, है ना, अकाउंटिंग फॉर का मतलब है कि भाई अकेला यूपी जिम्मेदार है, अकाउंट फॉर का मतलब होता है जिम्मेदार होना, उत्तरदायी होना, कि भाई महिलाओं के प्रति 2019 में जितने भी अपराध हुए उन अपराधों में 14.7% अपराध अकेले यूपी में हुए। आगे देखते हैं, फास्ट ट्रैकिंग द इन्वेस्टिगेशन, कि भाई जो जांच है उसे शीघ्रता के साथ किया जाए। फास्ट ट्रैक का मतलब है शीघ्रता के साथ, है ना, कि भाई बोलते हैं ना फास्ट ट्रैक कोर्ट, क्या मतलब होता है उसका? फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाई जाती है ना, ऐसी अदालतें बनाई जाती है, उन्हें बोलते हैं फास्ट ट्रैक कोर्ट। उसका मतलब है ऐसी अदालतें जो जल्दी से जल्दी फैसला करती है। तो फास्ट ट्रैकिंग द इन्वेस्टिगेशन, कि जांच को जल्दी से जल्दी करना, एंड इंश्योरिंग, और सुनिश्चित करना, क्या इंश्योरिंग करना, एंड इंश्योरिंग जस्टिस, और न्याय सुनिश्चित करना, इज, ये कम से कम है, the least authorities can do, है ना, इतना तो कम से कम है जो कि अधिकारी कर सकते हैं। भाई ये जो विभिन्न अधिकारी हैं हमारे, जो प्रशासन से जुड़े हुए जो विभिन्न अधिकारी हैं, वे कम से कम इतना तो कर ही सकते हैं। क्या कर सकते हैं कि कम से कम जांच को शीघ्रता के साथ किया जाए और न्याय को सुनिश्चित किया जाए। भाई कम से कम इतना तो सुनिश्चित होना ही चाहिए, है ना, कि हमारे अधिकारी एट द लीस्ट, ये तो कम से कम है, है ना, लीस्ट की जो बात की जा रही है, लीस्ट का मतलब है कम से कम, कि भाई जो हमारे अधिकारी हैं, है ना, कि जो भी हमारे प्रशासन से जुड़े अधिकारी हैं, वे कम से कम इतना तो कर ही सकते हैं कि भाई जो जांच होती है वो जांच जल्द से जल्द, ठीक है आप अपराधों को नहीं रोक पा रहे, महिलाओं को सुरक्षा नहीं दे पा रहे आप, तो कम से कम इतना तो करो कि जब हिंसा हो गई, अपराध हो गया, उसके बाद में अपराध की जाँच जल्द से जल्द हो और न्याय सुनिश्चित हो। But the challenge is to ensure, लेकिन जो चुनौती है वो ये है, इज टू इंश्योर, ये सुनिश्चित करना, that these tragedies are not forget. Tragedies, tragedies का मतलब होता है दुखद घटना, है ना, ट्रेजेडी मतलब दुखद घटना, त्रासदी, आर नॉट फॉरगॉटन. बट लेकिन हमारे सामने जो चुनौती है वो ये चुनौती है, ये सुनिश्चित करना है। चुनौती क्या सुनिश्चित करना चुनौती है हमारे सामने, कि भाई इस बात को सुनिश्चित किया जाए कि इस तरह की जो दुखद घटनाएं होती हैं उन्हें भुला न दिया जाए, आर नॉट फॉरगॉटन, है ना। ऐसा नहीं हो कि आज ये वारदात हुई, दो चार दिन बाद हम इस घटना को भूल गए। इस तरह की वारदातें, इस तरह की जो दुखद घटनाएं हैं वे भुला न दी जाएं, है ना। ये चुनौती हमारे सामने है ना, इसका हमें ध्यान रखना होगा कि भाई इस तरह की घटनाएं भुला न दी जाएं। टुगेदर विथ, अब देखो टुगेदर विथ का मतलब है कि भाई कुछ काम है जो कि आपको साथ साथ करने चाहिए। कौन कौन से काम है? इंक्रीजिंग जेंडर सेंसिटिविटी, है ना, जेंडर सेंसिटिविटी को बढ़ा, बढ़ाया जाना चाहिए। जेंडर सेंसिटिविटी मैंने आपको पहले भी बताया कि जेंडर सेंसिटिविटी का मतलब होता है, सेंसिटिविटी का मतलब है संवेदनशीलता, है ना। यहाँ पे खासकर मतलब है कि जो महिलाएं हैं उनके प्रति हमारा आचरण कैसा होना चाहिए, महिलाओं के साथ हमें सम्मान के साथ पेश आना चाहिए, महिलाओं के साथ किसी तरह का भेदभाव नहीं होना चाहिए, है ना। इसके प्रति लोगों में जागरूकता बढ़ाई जाए, इसे कहा गया है जेंडर सेंसिटिविटी। तो क्या-क्या काम हमें करने चाहिए? टुगेदर विथ का मतलब है साथ-साथ इन कामों को हमें करना होगा कि भाई जेंडर सेंसिटिविटी को बढ़ाना होगा। इसके अलावा the UP government and other state government, इसके अलावा यूपी की सरकार, इसके अलावा अन्य राज्यों की सरकार मस्ट, इनको जरूर यूज द लॉ, इनको कानून का प्रयोग करना चाहिए टू इनहेंस, बढ़ाने के लिए, इनहेंस का मतलब है बढ़ाना, वीमेन्स सेफ्टी, वीमेन्स सेफ्टी कि महिलाओं की सुरक्षा को बढ़ाने के लिए यूपी सरकार और अन्य राज्यों की सरकार को कानून का प्रयोग करना चाहिए। इसके अलावा जेंडर सेंसिटिविटी को भी बढ़ाना चाहिए, दोनों काम साथ-साथ किए जाने चाहिए। अन्यथा, एल्स का मतलब है अन्यथा, अगर हम ऐसा नहीं करते हैं Those embers, तो ये जो अंगारे हैं, है ना, जो अभी हाल ही में हमें देखने को मिले। अब देखो फिर एक बार एडिटोरियल प्रतीकात्मक रूप से कहना चाह रहा है बात को अंतिम लाइन में, अन्यथा वे अंगारे जो कि इस लड़की की चिता पे जो अंगारे हमें देखने को मिले ना, ये अंगारे लगातार सुलगते रहेंगे, यानी कि ऐसी घटनाएं होती रहेंगी। Those embers on a sordid night, sordid का मतलब होता है बहुत ही <coughs> बहुत ही गंदा, है ना, बहुत मतलब कोई ऐसा मतलब जिसको देख के आपको घृणा आ जाए, है ना, बहुत ही गंदा। <coughs> अन्यथा those embers, अन्यथा ये जो अंगारे हैं ऑन अ सॉर्डेड नाइट, कि भाई यह जो एक तरीके से आप कह सकते हो कि ये जो आप, ये जो घिनौनी रात है ना, इसको हम घिनौनी रात कहेंगे या गंदी रात कहेंगे, है ना, आप ऐसा कह सकते हो इसे कि भाई उस रात को जो अंगारे हमें देखने को मिले ना, उस लड़की के लिए कहा जा रहा है कि भाई घनी रात में उस लड़की का क्रीमेशन किया गया, उसका दाह संस्कार किया गया, तो वे जो अंगारे उस रात को हमें देखने को मिले, मे नॉट बी, है ना, may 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 not be the last one, तो शायद ये अंगारे जो है अंतिम नहीं हो सकते हैं। कुल मिला के इसका मतलब हुआ कि आगे भी इस तरह की हमें घटनाएं देखने को मिल सकती है अगर हम सबक नहीं लेते हैं तो, अगर हम सचेत नहीं होते हैं तो, अगर हमारी सरकारें और हम स्वयं अगर सचेत नहीं होते हैं तो ये जो अंगारे हमें देखने को मिले उस रात को, है ना, ये जो मतलब उस रात को हमें ये जो अंगारे देखने को मिले, तो शायद मे का मतलब है संभावना, बी का मतलब है होना, है ना, मे बी का मतलब है शायद, तो ऐसा हो सकता है कि ये जो अंगारे हैं ये अंतिम अंगारे ना हो, आगे भी इस तरह की घटनाएं होती रह सकती हैं अगर हम और हमारी सरकार जो है इसको, इस घटना को सीरियसली नहीं लेती है तो।